नमस्कार, रागगीरी के वीकेंड इंटरव्यू सीरीज में आप सभी का स्वागत है। और स्क्रीन के दूसरे हिस्से में आपको बहुत ही युवा दो कलाकार दिखाई दे रहे हैं। तो परंपरागत तरीके से पहले उनका छोटा सा एक परिचय करा देते हैं और फिर बातचीत शुरू करेंगे। बनारस में सारंगी नवाज पंडित भवानी प्रसाद मिश्रा और सितार वादक पंडित अमरनाथ मिश्रा के परिवार से आने वाले ये दो युवा कलाकार हैं, Saurav और Gaurav Mishra. लेकिन दिलचस्प बात यह है, और जहां से पहला सवाल भी निकलेगा, कि ना तो ये सारंगी बजाते हैं ना ही ये सितार बजाते हैं, बल्कि ये दोनों kathak dancer हैं और कथक के युवा कलाकारों में अपनी एक मजबूत पहचान बना चुके हैं। तो Saurav और गौरव, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, thank you thank you. आप लोगों का प्यार आशीर्वाद बना है और ये मनोकामना करते हैं। पहले तो आप सभी को विजयदशमी की बहुत बहुत बधाई आप सभी को। और
तो एक काम करते हैं, जुड़वा भाइयों में सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि बदमाशी एक करता है और पिटाई दूसरे की होती है, और कई बार एक अच्छा काम करता है, तारीफ दूसरे की हो जाती है।
जी
तो <laughs> थोड़ा सा आप दोनों लोग अपने अपना अपना नाम बताते हुए और फिर ये बताइए कि दरअसल सारंगी नहीं, सितार नहीं, कथक कैसे?
पहले तो नमस्कार, मैं Saurav Mishra. नमस्कार, मैं Gaurav Mishra. जैसा कि पिताजी जो हमारे थे पंडित अमरनाथ मिश्रा जी, वो बहुत सुरीले सितार वादक थे। दादाजी हमारे पंडित भवानी प्रसाद मिश्रा जी बहुत बहुत सारंगी प्लेयर, वो भी बहुत सुरीले वादक सारंगी प्लेयर थे। और हम लोगों का दिशा ऐसे चेंज हुआ कि हमारे बड़े भाई सितार बजाते हैं नीरज मिश्रा। तो अभी क्या होता है कि पिताजी ने बोला कि तीनों को अगर सितार बजवाऊंगा तो फिर वो कुछ मजा नहीं आएगा, क्योंकि तीनों में आपस में कंपटीशन होने लगेगा कि तीनों बजा रहे हैं। और हम लोगों को शौक बहुत था बचपन से ही डांस करने का। हमने अपने चाचा जी पंडित रविशंकर माता प्रसाद जी को मैंने देखा, उनको बचपन से ही डांस करते। हमारे मौसा जी पंडित बिरजू महाराज जी को बचपन से टेलीविजन में सामने से मार्गदर्शन मिलता रहा है। तो हम लोगों की खुद की इच्छा थी कि हम लोग कथक डांस सीखे, और इस तरह से हम लोगों की कथक की जो यात्रा है वो बचपन से पाँच साल की उम्र से स्टार्ट हुई।
और फिर आ, मुझे लगता है जो इस यात्रा की शुरुआत का जो सबसे पहला और आ, सबसे खूबसूरत याद आप दोनों के जहन में होगी वो वही होगी जो पंडित आ, किशन महाराज की याद में, जो महान तबला वादक थे बनारस के ही आपके, और ये आप लोग का सौभाग्य है।
जी।
वैसे मैं प्रश्न से थोड़ा सा हट रहा हूँ कि बनारस में पैदा होना और कबीर चौरा के आसपास रहना तो अपने आप में आधा कलाकार तो आदमी ऐसे ही बन जाता है।
जी।
तो खैर, उस कार्यक्रम की बात कर रहा था मैं, किशन महाराज की याद में, पंडित किशन महाराज की याद में जो हुआ था, उसकी कैसी यादें हैं और वो कार्यक्रम कैसा था, उसमें कौन कौन से कलाकार आए थे, आप किसने किसने आपको देखा, कुछ याद करके बताइए।
<laughs> जी जी। रागगीरी जो फेस्टिवल हुआ था बनारस में, जिसमें
मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं आप लोग के कार्यक्रम की बात कर रहा हूं जो आपको उनकी याद में जब जब उनकी उपस्थिति में आपको परफॉर्म करने का मौका मिला था।
पहले तो हम बचपन में जब हमारे नानी के घर पे पंडित बिरजू महाराज जी आते थे तो उनके सामने में हमेशा गुरु जी के पास साथ में जाके पाँच छह बार आशीर्वाद लिया, उनके सामने परफॉर्मेंस किया, तो बहुत खुश हुए, बोलते बोलते थे कि बेटा चले आओ चले आओ, और मैं जाता भी था दिल्ली। फिर उसके बाद हमारे सिलसिले प्रोग्राम के शुरू हुए तो दादाजी पंडित किशन महाराज जी के घर पे हम हम लोगों का सबसे पहला शो, हमारी जिंदगी का मतलब लाइफ का पहला शो था गणेश गणेश कक्ष में।
सबसे पहला शो लाइफ का सबसे पहला शो गणित कक्ष में
वो बैठे थे, क्योंकि उन, उनके आने के बाद तो अच्छा अच्छा कलाकार ही जाता था, हम लोग तो बच्चे ही थे और बच्चे हैं उन लोगों के आगे।
और जब
वो तो ऐसे देखते थे तो आधा पसीना तो सही निकल जाता था कि अरे बाप रे बाप ये कौन आ गया।
तो जब पहले स्टार्ट जब शो हुआ हम लोगों का कि महाराज जी बैठे हैं, पंडित कृष्ण महाराज जी सामने बैठे हैं और हम लोग को डांस करना है, तो उस समय तो पसीना छूट गया था कि कैसे डांस करेंगे क्या करेंगे
और पता ये बंदिश लेके अगर ऐसे खड़ा हो रहा था तो ये हाथ ऐसे थे हिल रहे थे। मैंने बोला अरे बाप रे बाप कैसे पैर नहीं चल पा रहे थे। तो मैंने पापा ने बोला बेटा घबराओ मत, घर के बच्चे हो, करो अच्छे फ्री होकर करो, खुल के करो।
करो।
और ऐसे सबके सामने उन्होंने बोला बेटा अच्छा करते हो तो डरो मत, जिंदगी में ये याद रखना कि अगर स्टेज पे खड़े हो तो तुमसे बड़ा कोई नहीं है। उन्होंने एक मुझे सीख सीख दी है, क्योंकि तुम स्टेज पे खड़े हो, बाकी लोग तुमको देख रहे हैं, तो इस वो टाइम वो तुम्हारा है, तुम किसी से डरो मत, जो तुमने अपने गुरुओं से प्राप्त किया है वो सीखा है वो दिखाओ। तो वो सुन के इतना कॉन्फिडेंस आया मन में कि फिर उसके बाद तो शुरू हुआ। फिर बब्बा बब्बा कहते हैं उनको, पंडित किशन महाराज जी को, बब्बा ने निकाल के पॉकेट से पाँच सौ रुपया हाथ में दिया।
अब बोला कि हम लोगों से बोला कि ढाई तुम रखना, ढाई तुम रखना, एक ही मत ले जाना। <laughs> मैंने कहा जी।
तो उस पर बब्बा ने बोला कि बेटा देखो ऐसा है कि जब कोई इनाम या आशीर्वाद के रूप में कुछ टोकन मनी दे तो उसका नोट पे नाम लिख लेना कि भैया हमको इस डेट पे इनसे आशीर्वाद मिला।
इस डेट पे मिला, इनसे मिला।
तो वो सीख जो उन्होंने बताया वो आज तक हम करते हैं। हम महाराज जी ने हमें दिया था कुछ आशीर्वाद, तो मैंने उनका नाम लिखवाया, उन्होंने अपना डेट दिया उसमें। चाचा जी लोगों का आशीर्वाद मिलता रहता है, पंडित राजन साजन मिश्रा जी चाचा जी लोगों का।
तो इस जगह से हमारी जो तालीम है हल्का हल्का शुरू हुआ है। और एक बात और था,
कबीर चौरा जैसा ऐसा जगह है जहाँ पे हर कलाकार मॉर्निंग में आप अगर घर से निकलिए तो चाचा जी या बब्बा या चाचा जी लोग, मतलब इतना सुबह से कोई मिल जा रहा है, कोई मिल जा रहा है, सबसे आशीर्वाद लेते हुए कहाँ जा रहे हो? मैंने बोला चाचा जी घर। अच्छा अच्छा चलो ठीक, और रियाज पानी चल रहा है ना? मैंने बोला जी रियाज पानी चल रहा है। हाँ बेटा उसको करते रहना। तो ये सब चीज कबीर चौरा में रहने के बाद ये तो हम लोग खुशनसीब हैं कि ऐसे घर में जन्म लिए और ऐसे लोग के बीच में रहें कि कुछ जिंदगी में कुछ बनने का एक होता है ना माहौल, माहौल भी आपको बनाने में लग जाती है। जी।
असल में आप, आपने जो बताया अभी किस्सा सौरभ और गौरव, आप दोनों को मैं बताना चाहूंगा कि पंडित राजन साजन मिश्र जी भी यही बात बताते हैं कि ये ये दरअसल कबीर चौरा की परंपरा है। अपने घर में जो बच्चे हैं उनको ये सिखाने का तरीका है कि उनसे बताओ कि अब विश्वास ऐसे ही आता है कि स्टेज पे जब आप हैं तो फिर आपका स्टेज है और फिर डर तो छोड़ना पड़ेगा, बिना डर छोड़े कुछ नहीं होगा।
जी
खैर, आप लोग के कार्यक्रम की एक मैं छोटी सी क्लिप दिखा देता हूं रागगीरी के सब्सक्राइबर्स को और उसके बाद इस बातचीत को शुरू करते हैं।
हाँ जी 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 जी।
Shri Ram Shri Ram Shri Ram Shri Ram. Neelam Gulshan Komalam Sita Kamalam Kritvam Bharam Sita Charu Chamam Namami Ramam Raghuvansh Natham. A A A
तो ये क्लिप देखी आपने Saurav और Gaurav की, और जैसा हम लोग बात कर रहे थे कबीर चौरा पे, और लेकिन अब तो Saurav और Gaurav दोनों से मेरा ये प्रश्न है कि अब तो नोट पर नाम लिखना मना है, तो आप कैसे नाम लिखते हैं या नाम लिख के ये सोच लेते हैं कि इसको खर्च नहीं करना है?
हाँ, वही करना पड़ता है, क्योंकि वो चीज वो चीज जिंदगी में बहुत बड़ी चीज है, एक अचीवमेंट है हमारे लिए।
वही कर हमारे लिए।
तो वो चीज को मैं बहुत सजो के रखा हूँ, वो हमारे जिंदगी का एक अहम हिस्सा है, जिन्हों जिन जिनसे जिनसे हमें आशीर्वाद प्राप्त हुआ है।
मुझे हम लोगों को पंडित किशन महाराज जी का मिला है, मतलब उससे लिखवाया है, पंडित बिरजू महाराज जी से लिखवाया है, पंडित पंडित राजन सागर जी से, और मैंने अप्पा जी से भी लिखवाया है।
चाचा जी लोग से लिखवाया है, पंडित जी लोग से, कि आप, आप दे रही हैं तो उसमें अपना आशीर्वाद दीजिए।
हाँ, एक जगह शो था कलकत्ता में।
मेरा मेरा जन्म और मेरी पढ़ाई लिखाई सब इलाहाबाद की है, लेकिन मूलतः तो मैं भी बनारस का ही हूँ। तो कबीर चौरा के बारे में, वहाँ के कलाकारों के बारे में अच्छी तरीके से जानकारी है। और बल्कि मजाक में ये भी कहा जाता है कि अगर आप कबीर चौरा में खड़े होकर किसी भी दिशा में पत्थर फेंक दें तो वो पत्थर जिस घर में जाकर गिरेगा वहाँ कोई ना कोई पद्मश्री, कहीं कोई ना कोई पद्म भूषण कलाकार जरूर होगा।
जी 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 जी
Saurav, मैं यही जानना चाहूंगा आपसे, जब उस गली में हम घुसते हैं जहां सामने आप देखेंगे कबीर के ढेर सारे दोहे भी लिखे हुए हैं, उसके ठीक सामने कोने पर एक पान की दुकान है और वहां से रास्ता अंदर जाता है, कौन कौन से महान कलाकार रहे?
जी जी जी
आपने किशन जी महाराज जी का नाम लिया, बिरजू महाराज जी का नाम लिया, आपने राजन साजन जी का नाम लिया, वो कौन से कलाकार हैं या थे जिन्होंने आप दोनों को, मतलब चूंकि अगर इसको देखा जाए इस तरीके से कि आ, कथक चुना था आपने, राइट, तो कथक में बनारस का घराना और मजबूत हो, उसके लिए किसने किसने आपको स्नेह दिया, किसने किसने आपको आशीर्वाद दिया और किसने किसने ये जिम्मेदारी सौंपी कि तुम दोनों के कंधे पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और बहुत संतुलन के साथ और बहुत समझदारी के साथ इस जिम्मेदारी को निभाना।
जी।
कबीर चौरा में तो आ, मैं तो हम जब पैदा भी नहीं हुए थे तो ऐसे ऐसे दिग्गज लोग हुए हैं जिनको हम लोग केवल सुने हैं, लेकिन मैंने जो हम दोनों भाई अपने जिंदगी में जो मैंने देखा है वो पांच ही छह लोग ऐसे थे कि जिन्हों जिन जिनको मैंने देखा। ऐसे तो मैंने बहुत सुना है, मेरे पिताजी बताते थे कि सिद्धेश्वरी देवी जी, बागेश्वरी देवी जी, सब लोग इधर ही आसपास रहते थे, और अप्पा जी रहती थी, और पंडित राम साहेब जी जो कि तबला का बहुत बड़ा घराना है, बगल में उनका घर है।
अप्पा अप्पा जी के
आ, संजू साहेब जी जो इस समय उच्च देवड़ी के वो हैं, प्रवर्तक हैं इस समय, पूरन महाराज जी, पूरन चाचा जी, तो ऐसे पांच दस लोग हैं जिन जिनको हमने देखा है, उनसे आशीर्वाद लिया है और सितारा बुआ जी से बहुत आशीर्वाद मिला है हम लोगों को।
पूरन महाराज जी, सबसे पहले शो था हमारा दिल्ली में, वो कॉल है मैं भूल रहा हूँ, साधना फेस्टिवल में था, त्रिवेणी में था, त्रिवेणी वो मंडी हाउस के
साधना फेस्टिवल में था,
मंडी हाउस, हाँ।
वहाँ शो था। तो पता नहीं था कि बुआ जी आ रही।
बुआ जी आएंगी,
तो सुबह हम लोग मतलब रिहर्सल कर रहे थे गुरु जी के साथ, तो गुरु जी को पता चला कि सितारा बुआ आ रही है, बुआ जी आ रही है।
बुआ जी आएंगी।
हम लोग घबरा गए, अब क्या होगा, सितारा बुआ आ रही, सितारा बुआ आ रही, सितारा बुआ आ रही।
ऐसे तो कभी ऐसे लग ऐसे फील हो रहा था कि अभी क्या इनके सामने मैं परफॉर्मेंस करूं, बुआ जी लोग हैं। तो उन्होंने भी बुलाया कि बेटा देखो आए हो, कहीं बाहर हो, हम मेरे घर के बच्चे हो और तुम रिप्रेजेंट कर रहे हो बनारस को, ऐसे बोला उन्होंने, तुमने तुम रिप्रेजेंट कर रहे हो बनारस को, तो हमें खुशी हो, हो रही है कि तुम लोगों को ऊपर अब बनारस का भार भी आ रहा है।
बनारस
उन्होंने ऐसे मुझे बोला कि बेटा कर रहे हो और बनारस का भार तो सभी जितने लोग हैं, जितने भी डांसर हैं, उन सभी के ऊपर है, एक छोटे से लेके बड़े तक, क्योंकि वो सबकी ही जिम्मेदारी है कि बनारस को रिप्रेजेंट अपने हर जगह जाके करे।
बनारस। लेकिन हम लोगों को बोले एक दिन अपने रूम में बुला के, हम लोग को रूम में बुला के, बेटा भोजपुरी में बोली, देखा बनारस का हुआ और बढ़िया नाचे आज, सुनला बेटा घर का बच्चा हुआ तू लोग मार घर के बच्चा अच्छा नाचे, यहाँ तो समझा के मारा।
<laughs> मैंने बोला जी जी जी। तो ऐसे ऐसे प्यार आशीर्वाद मिला लोगों का।
अच्छा अच्छा अच्छा, ये बतावा कि दोनों लोगन खाली अच्छा अच्छा बात बतावत हुआ, ई कि ई ई तारीफ कैला ऊ तारीफ कैला, कबहू मार और पड़ल कि पता चल घर से निकलनी है कहीं राजन भैया पकड़ लेना कि यार आवा यार आवा, कल कहाँ घूमत रहला, एक थप्पड़ पड़ गेल बा, कौनो रियाज ना कैला, यार आवा यार आवा, काहे कि सब केहू तो घर का माई बाप नियन हा वहाँ, चाहे राजन साजन जी हुआ,
और अप्पा जी महाराज
जी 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 जी
चाहे खैर राजन जी तो ईश्वर हम लोगों से छीन लेना उनके, लेकिन उनका घर का सब लोग जैसे हा।
जी
अच्छा, चूंकि सितारा देवी बुआ, तो बुआ जो उन भाषा में डटली वही भाषा में हम सवाल पूछत हैं कि वहूँ पिटाई उटाई भइल कि नहीं बचपन में, कि रियाज नहीं करत लोग, बदमाशी करत हुआ लोग।
जी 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 जी।
नहीं,
बचपन में बचपन में शरारत तो बहुत हुई थी हम लोगों की, बहुत किए थे। मतलब कभी कभी ऐसा होता था कि पिताजी एक रुपया जैसे कुछ खर्च करने के लिए देते थे प्रैक्टिस के बाद,
प्रैक्टिस के बाद बोलते थे प्रैक्टिस करोगे तो तीन घंटा तो एक रुपया मिलेगा तुम्हें।
तो वो एक रुपया मैं दो बार दो ही मैं, मैं ही जाके ले लेता था।
मैंने
ये जाते थे पिताजी पैसा, अरे अभी तो दिया था, कितना लोग तुम, कि नहीं वो तो सौरभ भाई ने ले लिया।
इनके चक्कर में हम कितना मार खाए।
बहुत डांट सुने। और प्रोग्राम में भी ऐसा होता था कि जैसे एक बंदिश हमने लगा लिया तो एक भैया या ऑडियंस से कोई एक बड़े बूढ़ी बोलते हैं, हम ही को बोलते हैं कि अरे गौरव तुम लगा दो बंदिश एक बार फिर से, तो ये बोलते अरे नहीं सौरभ भाई ने लगाया था वो बंदिश, हम कहाँ से लगाए।
ये तो खैर स्वाभाविक है। एक आप लोग के नृत्य की एक और झलक देखते हैं और फिर इस इंटरव्यू को आगे बढ़ाएंगे।
जी।
बड़ी खूबसूरत बंदिश है। बड़ी खूबसूरत बंदिश है।
चक्करदार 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 चक्करदार।
एक अंत में राधा कृष्ण का एक गाना है, पंडित स्वर्गीय पंडित मोहन लाल मिश्रा जी का है, उनसे आशीर्वाद के रूप में प्राप्त हुआ है। तेरी पायलिया वे बाजे मोरे।
तो Saurav और गौरव बनारस घराने के युवा कथक कलाकार आज हमारे Raaggiri के वीकेंड इंटरव्यू सीरीज के मेहमान हैं। बहुत दिलचस्प बातचीत चल रही है और इन दो कलाकारों की उम्र पे मत जाइएगा। जैसा मैंने कहा कि ये जिस जगह से आते हैं कबीर चौरा, वहां पर रवायत ये है, परंपरा ये है कि अगर एक पत्थर भी उठाकर मारेंगे, वो पत्थर जिस घर में जाकर गिरेगा वहां देश का कोई ना कोई बहुत बड़ा नामचीन कलाकार जरूर रहता होगा अभी या रह चुका होगा। Saurav, अब हम दूसरे पक्ष पे आते हैं। आप लोगों ने टेलीविजन के शोज में भी हिस्सा लिया, रियलिटी शोज में भी हिस्सा लिया, वो तजुर्बा कैसा रहा?
जी अब हम मैं बता रहा हूँ, टेलीविजन का दुनिया अलग है हमारे शास्त्रीय संगीत से,
हम्म
उनका पूरा थॉट ही अलग है। टेलीविजन मैं ऐसे कुछ उनको नहीं बोल रहा, लेकिन उन्होंने उनका क्या है कि अगर आप ठीक है, आप शास्त्रीय संगीत के हैं तो ठीक है, बस उनका दुआ सलामी हेलो हाय तक है। वो अपने आप को ज्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं। टेलीविजन के जितने भी शायद जो भी लोग हों।
जैसे हम लोगों का है, हम लोग गए, शो किए, वापस आ गए। अब वो लोगों का क्या है कि दस मिनट करवाना है, लेकिन उसको दो दिन लेंगे आपसे। मतलब मॉर्निंग में आपको बुला लिया दस बजे मॉर्निंग में, वो दूसरे दिन रात को बारह बजे स्टार्ट करेंगे, तब तक आप बैठे रहेंगे तब तक वहां पे।
रियलिटी रियलिटी शो का आ, बहुत एक्सपीरियंस है, क्योंकि महाराज जी के साथ पहली बार झल झलक दिखला जा सीजन सिक्स माधुरी जी के साथ हुआ था, तो उसमें एक ग्रुप में हम दोनों भाई भी गए हुए थे। तो बहुत रिहर्सल तो वहाँ पे बहुत होता है, मतलब कम से कम पाँच सौ बार हजार बार की किए होंगे एक चीज को।
बहुत
जब जब उसमें एक चीज अच्छा लग जाता है तो वो बोलते थे ठीक है अभी दूसरा करते हैं। तो ये एक्सपीरियंस बहुत है। फिर उसके बाद हमने रियलिटी शो इंडिया बाई जुड़वा गया जी टीवी पे, उसका भी वही था कि ठीक है आप डांसर हैं, kathak dancer हैं तो अच्छी बात है, लेकिन जो मेरा जो काम है आप उसको करिए। तो वो लोग मैंने वो इम्पोर्टेंस बहुत कमी देते हैं
मैं
क्लासिकल
जी।
मैं बताना चाहूँगा आपको, आप लोग लगातार महाराज जी का जिक्र कर रहे हैं, महाराज जी भी ये बात कहते हैं कि उन्होंने भी फिल्मों में काम इसीलिए बहुत चुनिंदा किया क्योंकि जब उनको कोई गुरु समझेगा तब तो वो फिल्मों में जाकर काम करेंगे, उनको सिखाएंगे।
जी जी जी। हाँ जी।
अगर कोई उनको मास्टर समझेगा तो वो बहुत परहेज करते हैं।
तो
इसीलिए आप जानते होंगे कि सिर्फ चंद ही फिल्में ऐसी हैं जिसमें महाराज जी जुड़े, चाहे वो कमल हासन के साथ जुड़े हों, चाहे वो माधुरी दीक्षित के साथ जुड़े हों।
जी जी
और वजह ये थी कि चाहे वो माधुरी जी रही हों और या फिर कमल हासन रहे हों, उन लोगों ने बिरजू महाराज जी को गुरु जैसा महत्व दिया।
जी जी। माना
माना माना।
मैं मैं अब इसी पक्ष पर आ रहा हूं कि <clears throat> परिवार के बुजुर्ग के तौर पर आप लोगों के नाम के साथ कथक के एक ऐसे कलाकार का नाम जुड़ा हुआ है जो पूरी दुनिया में कथक का ही एक पर्याय है, यानी पंडित बिरजू महाराज। उनसे क्या कुछ ऐसा सीखने को मिला आप दोनों भाइयों को, सहजता के तौर पर, कलाकार के तौर पर, समर्पण के तौर पर, साधना के तौर पर, जो आपको लगता है कि हाँ ये बिरजू महाराज जी ने हमको बताया, वरना शायद और कोई नहीं बता पाता?
कलाकार तो महाराज जी के लिए कोई मतलब सूरज को दिया दिखाना होगा, लेकिन महाराज जी का जो सहजता है, जो प्यार है उनका सबके प्रति, उसके तो हम लोग बहुत दीवाने हैं उनके। और वो हमारे लिए भगवान है, वो हमारे लिए भगवान है, हम उनको बहुत प्यार करते हैं और हमारे आदर्श हैं। तो महाराज जी को तो अब जब जिन, जिनको मैं भगवान मान लिया हूँ, पूरा जगत मानता है भगवान, और हम दोनों भाई तो मतलब क्या बताएं, मेरा बच्चे तो मैं उनके चरणों में ही पड़ा हूँ, लेकिन कुछ कुछ काम ऐसा होता है कि हम लोग का घर का भी है, प्रोग्राम भी है, ये भी है, तो जाते रहते हैं, आशीर्वाद मिलता रहता है। बाबू, बाबू कहते हैं उनको हम,
तो हम लोग तो इस- मतलब कि काफी दो साल से वो कोरोना का हो गया तो बीच में गए थे, तो हमसे बोले अरे यार तुम लोग कहाँ गायब हो जाते हो रह रह के, तो महाराज जी थोड़ा सा काम है,
अरे यार कौन सा काम यार, आ जाओ इधर ही मेरे पास रहो।
मेरे पास आ जाओ।
तो वो चीज जो है अपनापन और वो जो प्यार है ना, वो ऐसे भगवान के में ही मिलता है।
और मैं टाइमिंग बता देता हूँ आपको, ये टाइमिंग जो थी ये रात को बारह साढ़े बारह बजे, और उन्होंने मुझे एक बंदिश सिखाया, मतलब तिहाई धा दिन दिन ना ना दिन दिन ना ना दिन दिन ना दिन दिन ना दिन दिन ना ना दिन दिन ना ना दिन दिन ना ना दिन दिन ना तक दिन तक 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 दा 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 तो उन्होंने ये रात को मुझे बंदिश, रात में वही मतलब साढ़े बारह एक बजे रात, तो बोले कि देखो ऐसे ऐसे याद आ गया। मतलब अरे वो तो भगवान है और हम लोग के लिए तो भी भगवान ही है,
उनका थोड़ा सा भी प्रसाद हमारे लिए अमृत जैसा है।
अमृत। वो जैसे हमको बताया
मैं मैं यही कहने जा रहा था कि संभवतः आप लोग सुबह जब भगवान के सामने हाथ जोड़ते होंगे या अपने बड़े बुजुर्गों से सामने हाथ जोड़ते होंगे तो मांगते यह यही होंगे कि महाराज जी का अगर एक परसेंट भी मिल जाए, उनकी उनकी काबिलियत का एक प्रतिशत भी मिल जाए तो संभवतः जीवन धन्य हो जाएगा।
जी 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 जी। हम तो रोज भगवान को दे, भगवान का चरण देखते हैं, अपने माँ बाप का, अपने गुरु लोगों का, महाराज जी का, बस उनको चरण का ध्यान करते हैं कि कुछ प्रसाद हम लोगों को भी मिल जाए जो कि हमारे जिंदगी सफल बने, अच्छा बने।
क्योंकि हमारे जो गुरुजी, दो गुरुजी हमारे जो हैं, पंडित रविशंकर मिश्रा जी और महाराज जी, ये लोग जैसे नहीं होता कि अब जैसे कि गुरुजी हमको बोले शाम को शो में चलना है, तो उनके साथ चले गए शो में, बोले कुर्ता पजामा पहन के चलना, पैंट शर्ट नहीं। तो मैंने बोला जी ठीक है,
अच्छा, बनारस में ये बहुत रहा है कि
कैसे जा रहे हो प्रोग्राम में?
शुरू से गुरु लोग क्या कहते थे कि आपको लेके जाते थे, लेकिन वो बोल देते कि, कि वो एक परीक्षा के रूप में होता था, शागिर्द हो चाहे स्टूडेंट हो चाहे घर का बच्चा हो, उसको अपने पहले परफॉर्मेंस करवा देते थे ऑन the spot. ये नहीं बोलते थे कि बेटा चलना है वहां डांस करना है, ऐसा नहीं, मुझे पता नहीं, मैं बैठा हूँ पढ़न के लिए
अब मुझ अब मुझे पता नहीं, बैठा हूँ। तो बोले बस खड़े हो जाओ, आ जाओ। मैंने
कि हमारे बच्चे लोग आए हैं, वो भी दो मिनट हाजिरी लगाना चाहते हैं।
हाजिरी,
अभी ऑन the spot क्या होता है, कभी कभी डर भी लगता है कि क्या करें।
अब क्या करेंगे, ये तो बोला नहीं, खड़े करवा दिए हमें।
ये बनारस में सारे विधा में है, चाहे गायन हो जाए, चाहे नृत्य हो जाए, चाहे वादन हो जाए।
चलिए तो इसी हाँ हाँ अपनी बात करें।
तो हम लोगों की ऐसे शुरू हुई जी, हम लोगों के
तो एक आप लोग के डांस की क्लिप और दिखाते हैं अपने सब्सक्राइबर्स को और उसके बाद फिर बातचीत करते हैं।
जी जी।
जितना आनंद यहाँ पे डांस करने में आता है वर्ल्ड में कहीं नहीं होता। वर्ल्ड में तो सब जगह जाता रहता हूँ, अपने इंडिया में भी जाता रहता हूँ। जो आनंद अपने बनारस में डांस करने का है ऐसे लोगों आप लोगों के सामने, वो आनंद पूरे दुनिया में नहीं है कहीं। देखिएगा घोड़े की चाप, देखिएगा जो घोड़े की चाबुक होती है वो जो हॉर्स राइडिंग करता है उसके हाथ में रहती है, और घाव उधर ही मारता है जहां घोड़े को रोकना होता है।
उसी का दूसरा देखिए, शेर भूखा रहता है और कितने दूर से उसकी नजर किस पे है, हिरन पे, तो वो कैसे बच के निकलती है उसका कल्पना देखिए। तगड़े शिकार कर रही है,
बहुत शानदार बातचीत चल रही है बनारस पर, बनारस के बड़े कलाकारों पर, कथक पर, और बातचीत अब अपने अंत की तरफ है। सौरभ और गौरव, आखिरी सवाल है मेरा और थोड़ा हो सकता है पेचीदा भी लगे आपको। जब आप लोग दोनों भाई ये तय करते हैं कि हमें कथक में ये प्रस्तुति देनी है या हमको ये विषय उठाना है, तो आ, क्या थॉट प्रोसेस रहता है और किसकी ज्यादा चलती है? या कोई कभी-कभी झगड़ा भी होता है कि नहीं मैं कह रहा हूं इसलिए तुम बात मान जाओ, और दूसरा कहे कि मैं नहीं मानूंगा चाहे तुम जो कर लो, ऐसा होता है क्या?
नहीं, अभी तक तो भगवान की कृपा से ऐसा नहीं हुआ है, क्योंकि
सही बात।
गौरव भाई कहते हैं ये बंदिश ना है, तो मैंने बोला हाँ ये अच्छा तो है, क्योंकि ना तो
और जब ये बोलते हैं कि यार ये वाला ऐसे कर ले, तो हम कहें हाँ ये कर ले, वो ठीक है।
ये अच्छा लगा था। तो क्या होता है एक दूसरे को जब तक, चाहे दो, मैं ट्विंस का बता रहा हूँ, जुड़वा जो युगल नर्तक चाहे युगल गायक चाहे युगल वादन जो भी हो, एक दूसरे को अगर सपोर्ट नहीं करेंगे और एक दूसरे को दिल में एक दूसरे को बैठाएंगे नहीं, तब तक ऐसा ही मिजाज बनता रहेगा कि हम ऐसा ना दिए, अच्छा तुम ऐसा ना दिए, लो मैं भी नाचूंगा ऐसे।
कुछ लोग आके बोलते हैं भैया वो बड़े वाले भैया बड़ा अच्छा नाचे। मैं बोली हाँ यार भैया बड़ा अच्छा नाचे, देखे तुम देखे ना।
ये ये बोले ये बोले ऐसे, तो एक बार ऐसे ही मतलब क्या होता है, लोगों का लोगों का थॉट हम नहीं सोच सकते, वो क्या बोलेंगे आप क्या हम नहीं समझ सकते।
<laughs> चलता रहता है ऐसे।
तो बोलते अरे गौरव भैया ने क्या वो स्लाइड करके वो धाम आ रहा है, तो मैंने बोला हाँ भैया वो क्या बात है, लेकिन उसके अंदर मैं भी था, <laughs> मैं उसके अंदर दिल में था। तो वो वहां से क्या होता है, तो ऐसे ऐसे लोगों को भी समझाना पड़ता है और खुद एक दूसरे को प्यार करते हैं, समझते हैं। लड़ाई भी होती है, ऐसा नहीं है कि लड़ाई नहीं होती है, कभी कभार ऐसा हो जाता है सिचुएशन जब ज्यादा ट्रेवल में ज्यादा टायर्ड हो जाते हैं तो ऐसा हो जाता है, वो तो जेन्युइन चीज है। और
दो मिनट के लिए बस होता है, फिर दो मिनट फिर तो पता नहीं चलता है।
दो मिनट के लिए ऐसा होऊंगा कि ठीक है यार, वो भी बोलते हैं ठीक है, लेकिन दूसरे प्रोग्राम में आ जाते हैं, तो भैया वहाँ चले गए कैसे हो,
फिर होगा तो टिकट आए पर
तो ऐसे।
चलिए, इसी खूबसूरत मोड़ पर आप दोनों को हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं कि ये प्यार, ये आपसी समझ, ये साधना यूं ही चलती रहे।
जी जी
और जब थोड़ी देर पहले हम लोग या पूरे पूरे इंटरव्यू के दौरान हम, हम लोगों ने कई बार पंडित राजन साजन मिश्र जी को याद किया, तो उन दोनों की तो जोड़ी पचास साल से ज़्यादा समय तक एक साथ गाई, दोनों भाइयों की जोड़ी।
जी
और हालत ये थी कि राजन जी को तक की तबीयत खराब हो तो साजन जी अपने आप डाउन फील करने लगते थे, और राजन जी की तबीयत खराब हो तो वही साजन जी के साथ होता था।
जी
खैर, ये हम लोग का दुर्भाग्य है कि राजन जी बहुत असमय चले गए हमें छोड़ के, लेकिन आप जहां भी हैं वहां से आप लोग को आशीर्वाद जरूर दे रहे होंगे।
जी जी
और हम सभी की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं।
वो तो है।
आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय निकाला और ढेर सारी शुभकामनाएं।
Thank you. और आप आपको भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आपने इस काबिल समझा, हम लोगों को अपने साथ एक रूबरू होने का मौका दिया।
प्रणाम प्रणाम
और आप मैं हम दोनों भाई तहे दिल से धन्यवाद प्रणाम करता हूँ।
प्रणाम।
Thank you.